अस्सलाम वालेकुम, Punjab safe city authority TV के साथ मैं हूं आपकी होस्ट रिमशा अवान। नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं chief traffic officer Syed Hammad Abid साहब और आइए हम उनसे जानते हैं कि जो रिसेंटली CM Punjab ने इनिशिएटिव्स लिए हैं ट्रैफिक के बारे में, वो क्या इनिशिएटिव्स हैं, उनका क्या इम्पैक्ट है, अवाम में किस तरह वो इन्फ्लुएंस क्रिएट कर रहे हैं और अवाम का रिस्पॉन्स क्या है, आया कि वो सेटिस्फाई भी हैं कि नहीं। तो आइए हम उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम sir.
जी वालेकुम सलाम।
Sir, thank you so much, आपने हमने अपना कीमती वक्त दिया। सर, सबसे पहले मुझे बताएं कि जो जो सीएम ने दो इनिशिएटिव्स लिए हैं, वो इनिशिएटिव्स क्या हैं और अवाम किस तरह रिस्पॉन्स कर रही है?
जी हाँ, सिटी ट्रैफिक पुलिस Lahore ने रिसेंटली 6 जून को आ, हमने दो अच्छे एक इकदाम किए जिनको CM Punjab ने फॉर्मली लॉन्च किया। पहली चीज़ तो उसमें ये थी कि electronic payment of traffic fines हमने इंट्रोड्यूस की for the first time in Punjab, जिसकी अशद ज़रूरत थी। उसकी ज़रूरत इसलिए महसूस हुई ज़्यादा इस कोविड एनवायरनमेंट के अंदर कि पहले जब किसी का भी चालान होता था तो उसको वो पे करने के लिए नेशनल बैंक की ब्रांचेस में लाइनों में लगना पड़ता था।
जी।
वहाँ पे अपना चालान अगर जमा हो जाता, उसके बाद जो डॉक्यूमेंट्स ट्रैफिक वार्डन को दिए होते थे, आईडी कार्ड है, license है या कोई गाड़ी की रजिस्ट्रेशन है, उसको रिट्रीव करने के लिए, उसको वापस लेने के लिए उनको अगले दिन सेक्टर ऑफिसेज में जाना होता था, वहाँ दोबारा लाइंस में लगना पड़ता था और अपने डॉक्यूमेंट्स लेने पड़ते थे।
जी।
जब ये कोरोना फैलना शुरू हुआ और लोगों का हमने कोशिश की कि कैसे, और आईजी साहब की भी डायरेक्शंस थी कि किसी कोई ऐसा तरीका आप डिवाइस करें कि लोगों की, हमारा जो स्टाफ है वो भी महफूज रहे और जो पब्लिक है वो भी महफूज रहे।
हम्म हम्म। अच्छा, ये सब कुछ कोरोना के बाद इनिशिएटिव्स आए हैं?
जी, ये ऑलरेडी चल रही थी चीज़ें, बट हमने वॉर फुटिंग के ऊपर उसको बहुत जल्दी एक्सपेडाइट किया और उसके साथ हमने पीआईटीबी के इश्तराक के साथ सबसे पहला स्टेप ये था कि हमारे जो आ, हमारी जो फ़ाइन टिकट्स थी, चालान जिसको हम बोलते हैं, वो पुरानी बनी हुई थी और उसके ऊपर नेशनल बैंक के लिए लोगों के लिए एडवाइजरी लिखी होती थी, वहाँ जमा होती थी।
ओके ओके। ठीक ठीक। जी।
उसके लिए हमने सबसे पहले ट्रैफिक जो टिकट्स हैं उनको हमने रिवाइज़ किया, उनके ऊपर हमने 18 डिजिट का पीएसआईडी कोड दे दिया।
जी। अच्छा।
उस PSID code is a unique ID कि जब भी किसी का चालान होता है उस पीएसआईडी कोड के थ्रू अभी हमारा कोई भी वायलेटर उसको वन लिंक की जितनी भी ब्रांचेस हैं ऑनलाइन बैंकिंग की या हमारी वन लिंक के जितने भी बाकी ब्रांचेस हैं वहाँ जाके ओवर द काउंटर पेमेंट कर सकता है फ़ाइन की।
ओके। ठीक है।
उसके बाद एटीएम्स,
सर, ये सॉरी बड़ी मुश्किल टर्म आप यूज़ कर रहे हैं, वन लिंक, इसका थोड़ा आसान लफ्ज़ में बताएं कि क्या चीज़ है?
जी वन लिंक की branches everybody knows at these days कि आप फॉर एग्जांपल एमसीबी का आपका अकाउंट है, आपने देखा है कि आप अपना क्रेडिट कार्ड या अपना ए डेबिट कार्ड किसी भी और एटीएम पे जाके यूज़ कर सकते हैं, वहाँ से पैसे ड्रॉ करा सकते हैं, अकाउंट स्टेटमेंट निकाल सकते हैं।
ठीक है, यूज़ कर सकते हैं, फाइन जी, ठीक ठीक
तो ये वन लिंक के through State Bank of Pakistan ने मुख्तलिफ ब्रांचेस को क्लब कर दिया इकट्ठा।
ठीक है,
तो कोई भी वन लिंक की बेतहाशा ब्रांचेस हैं, मुख्तलिफ बैंक्स हैं, वो एक दूसरे को सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं कि आपको ज़रूरी नहीं है कि नेशनल बैंक का भी चलान है तो नेशनल बैंक का हमारा बंदा जाके वो एमसीबी, अलाइड बैंक और एनी अदर बैंक, अस्करी बैंक में जाके फ़ाइन्स पे कर सकता है।
ठीक ठीक, ओके फाइन, सही, ठीक है,
एक तो ये सहूलत हो गई। पहले प्रॉब्लम ये होती थी कि आपका अगर वीकेंड्स पे चलान हो गया, पब्लिक हॉलीडे है, तो आपका चलान सबमिट नहीं होगा और मखसूस आवर्स में नौ से लेके एक बजे के बाद अगर आपका फ़ाइन हुआ है तो सेम डे आपका फ़ाइन भी डिपॉजिट नहीं हो सकता था।
हम्म, पे नहीं होगा, हो सकता, ऐसे ही है,
मैं आपको आसान करने के लिए मिसाल देता हूँ कि एक फ़ैमिली है, वो खुशी या गमी पे आई है, फॉर एग्जांपल फ्रॉम गुजरांवाला, वो Lahore में आया, उनका फ़ाइन हो गया, उन्होंने अपना डॉक्यूमेंट दे दिया, उसको बड़ी परेशानी थी और फॉर एग्जांपल शाम के टाइम हो गया कि हमने वापस जाना है, मेरा डॉक्यूमेंट वहाँ पे जमा है, आईडी कार्ड की ज़रूरत है, it's a very important document, तो मैं क्या करूँगा?
ऐसे ही, हम्म, ठीक, ज़रूरत है, बिल्कुल,
तो वो बेचारा परेशान रहता था। अगले दिन अगर छुट्टी होती, दो दिन छुट्टी थी, सैटरडे संडे, तो वो बैंक्स बंद हैं तो नहीं होता था।
हम्म,
अभी ये सहूलत है कि रियल टाइम आप किसी भी ऑनलाइन बैंकिंग, आपके मोबाइल्स में जो अकाउंट्स बने हुए हैं वहाँ से फ़ाइन पे कर सकते हैं with that P S I D code, अठारह डिजिट का जो कोड है, ओवर द काउंटर किसी भी बैंक पे जा सकते हैं, एटीएम से पे कर सकते हैं and on top of it easy Paisa, Mobi cash, Jazz cash, Zong cash और टीसीएस की ब्रांचेस को भी रिसेंटली अभी कुछ दिन पहले उनके साथ भी हमने वो एग्रीमेंट हो गया स्टेट बैंक का, वहाँ से भी फ़ाइन्स पे हो सकते हैं।
फाइन, ओके ओके,
एक तो बहुत बड़ी सहूलत मिल गई लोगों को।
बहुत बड़ी, मैं कहती हूँ कि चलान होना इतना मसला नहीं था होता जिस तरह चलान को जमा करवाना और फिर वापस कागजात लेना, तो ये बहुत ज़्यादा इन्होंने ईज़ कर दिया है आवाम के लिए।
जी हाँ, जी हाँ, एग्जैक्टली छः, जी हाँ, जी हाँ। दूसरा ये है कि हमने छः जून को ये इनिशिएटिव का लॉन्च हुआ और अभी हम बैठ के जो बात कर रहे हैं दो लाख बयासी हज़ार से ज़्यादा लोग electronic payments of traffic fines कर चुके हैं।
अच्छा,
और रियल टाइम इसके और फ़वाइद क्या हैं, एक तो ईज़ ऑफ डॉक्यूमेंट रिट्रीवल, वो किस तरह कि आपका कहीं पे फ़ाइन हुआ किसी सिग्नल पे, सिग्नल जंप किया आपने, ट्रैफिक वार्डन ने आपको रोक लिया, वो आपको कहता है जी कि आपका थ्री हंड्रेड रुपीज़ का फ़ाइन है, आपको डॉक्यूमेंट भी देने की ज़रूरत नहीं है, उसने चलान टिकट आपकी काट दी।
जी, हम्म,
वो वायलेटर कहता है जी कि मैं अभी पे करता हूँ, या किसी पूरे पाकिस्तान में किसी फ्रेंड को कहता है ये P S I D code है, मेरा फ़ाइन डिपॉजिट कर दो, आपको डॉक्यूमेंट भी नहीं देना, या ख़ुद अपने मोबाइल से पे करता है।
अच्छा, ठीक,
हमने हर अपने ट्रैफिक वार्डन को एप्लीकेशन दे दी है, वो उसमें P S I D code enter करते हैं तो रियल टाइम उनको स्टेटस आ जाता है कि हमारा फ़ाइन पेड है या unpaid. If it is paid तो हमें डॉक्यूमेंट भी लेने की ज़रूरत नहीं है वायलेटर से और वो चला जाता है। तो it it is a big step for public facilitation.
अच्छा, Innovation कहेंगे हम तो, बहुत बड़ी इनोवेशन है ये।
जी हाँ जी हाँ। दूसरा इसका फ़ायदा क्या है कि ट्रांसपेरेंसी आ गई।
बिल्कुल।
हमारे जो जो मैनुअल सिस्टम में जो नेशनल बैंक की रिसीट्स होती थी, ठप्पे लगते थे, उसमें फोर्जरी वाला एलिमेंट होता था।
हम्म।
जो नेशनल ट्रेजरी में अमाउंट जानी है उसमें रिकन्सिलिएशन जब हम करते थे तो थोड़ा बहुत डिफरेंसेस भी आते थे और बहुत सारे फिर एक टाउट कल्चर भी बीच में काम कर रहा था। जो मुख्तलिफ अनपेड जो चलान्स होते हैं उसमें पूरा एक टाउट माफिया होता था, उसका भी ख़ात्मा हुआ जो कि अदालतों के अंदर होते थे, ट्रैफिक मजिस्ट्रेट्स के नीचे जो अहलकार।
बिल्कुल। अच्छा हमाद साहब, एक ये भी चीज़ होती थी कि वो ट्रैफिक जो चलान है वो पाँच सौ रुपये का है और जो वहाँ गए हैं वो दो सौ रुपये जमा करवाए हैं, कुछ ऐसे भी केसेस सामने आए हैं?
जी जी, वो वो ऐसा होता है कि जो वो भी बंदा अन अनपेड जो फाइन्स होते हैं टेन डेज़ वो हम लोग अदालतों में भिजवा देते हैं, वो आगे डिसीजन उनका देते हैं।
Okay okay okay, fine fine, ठीक ठीक,
अब ये हो गया कि टेन डेज़ में जो अनपेड फ़ाइन है विद अ क्लिक हम सारे का सारा data we can transfer them to the courts. एक तो हमारा पूरा जितना भी हिसाब किताब है वो ट्रांसपेरेंट हो गया है, उसमें पिलफरेज के चांसेस बहुत कम हो गए और लोगों को बहुत ज़्यादा सहूलत होगी।
ट्रांसपेरेंट हो गया, बिल्कुल
नंबर वन इनिशिएटिव। दूसरा, 16 मार्च को जब कोरोना बढ़ना शुरू हुआ और उसकी पीक आना शुरू हुई तो licensing operations all across Punjab बंद हो गए थे 16 मार्च से और वन डे तो स्टार्ट होने थे।
जी। ओके। हम्म।
तो जब हमने देखा, मैंने ऑब्ज़र्व किया कि जब दोबारा से कुछ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के ऑपरेशंस रिज्यूम हुए, वहाँ पे हज़ारों की तादाद में लाइनें लग गईं और इतनी कैपेबिलिटी भी नहीं थी स्टाफ की कि उनको डील कर सके, उनको सर्विसेज प्रोवाइड कर सके।
ठीक।
उसके लिए एक तो उनकी सेफ्टी कॉम्प्रोमाइज़ होती थी, रश के अंदर मास्क नहीं लगाए हुए लोग गुत्थम गुत्था हैं, सोशल डिस्टेंसिंग जो गवर्नमेंट जिसके ऊपर फोकस कर रही है वो कॉम्प्रोमाइज़ होती थी।
बिल्कुल।
तो उसके अंदर हमने बैठ के ब्रेन अपनी स्टॉर्मिंग की और PITB के इश्तराक के साथ मिलके हमारी एक रास्ता एप्लीकेशन है जो आप एंड्रॉयड फ़ोन पे भी आप यूज़ करते हैं, आप आईफोन पे भी कर सकते हैं।
जी जी।
उसका उसके अंदर हमने एक सहूलत दे दी अपने लाइसेंसिंग रिज्यूम करने के लिए कि क्या ऐसे इकदाम किए जाएं कि हमारे लाइसेंसिंग सेंटर्स पे जब लाइसेंसिंग खुले तो रश ना हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने online scheduling of licensing introduce की। रास्ता ऐप के अंदर कोई भी बंदा, किसी ने इंटरनेशनल driving licence लेना है, उसने रिन्यूअल करवाना है, उसने फ्रेश license लेना है या डुप्लीकेट लेना है, वो रास्ता ऐप के अंदर शेड्यूल एंड अपॉइंटमेंट के अंदर जाके अपना C N I C number mention करे, अठारह लाइसेंसिंग सेंटर्स में से अपना सेंटर नज़दीक तरीन सेलेक्ट करे, अपनी सर्विस को ड्रॉप डाउन ऑप्शन से सिलेक्ट करे, अपना डेट और टाइम मर्जी का ले और उसको क्लिक करेगा।
ओके। ठीक। ठीक।
जैसे ही क्लिक करेगा आपके मोबाइल पे कंफर्मेशन मैसेज आ जाएगा और जाके बहुत respectfully without compromising his security under Covid environment वो जाएगा सेंटर पे, बहुत अच्छे तरीके से उसको हम सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं और वो अपना license लेके या जो भी सर्विस उसको दरकार है वो लेके चला जाता है।
हम्म।
तो उसके बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह।
बहुत ज़्यादा।
हमारी यकम जून से जब लाइसेंसिंग खुली है, ना वहाँ पे रश लगा है, ना वहाँ पे लोग गुत्थम गुत्था हुए हैं।
जी।
जो हमारा बैकलॉग था लाखों का, वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से सर्विस हो रहा है। तो ये
और एक आप मॉनिटर भी करें, देखिए बाज़ बाज़ चीज़ें फिर हम मॉनिटर भी करना स्टार्ट हो जाते हैं क्योंकि हर चीज़ इलेक्ट्रॉनिक है, उसका डेटा मौजूद है। और दूसरी आपने ये बहुत अच्छी बात की कि लोग जो है वो जब license बनवाने जाते हैं तो एक लंबी क्यू होती है जिसमें उन्हें लगना पड़ता है, तो बड़े
अभी आप किसी भी I can, मैं ये दावे से कह सकता हूँ, अठारह लाइसेंसिंग सेंटर हैं, तीन टेस्टिंग सेंटर्स हैं, किसी जगह पे चले जाएं और आपको कोई लंबी क्यूज़ मिल जाएं तो आप मुझे आके पकड़ लें।
सर ये लड़कियाँ के बारे में जो एक नॉर्म सेट होती है कि लड़कियाँ एक अच्छी ड्राइविंग नहीं कर सकती, एक एक मिथ बनी हुई है, ये इसमें कितनी सच्चाई है, आप क्या कमेंट करेंगे? और दूसरा मुझे ये बताएं कि क्या लड़कियों को आप license जो है वो इशू करते हैं?
ये इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करता है।
अच्छा।
आ, मैं अपने घर की मिसाल देता हूँ तो my wife is a better driver than me, ठीक है, तो ये डिपेंड करता है।
okay, या
तो पूरी दुनिया में ये मैंने पिछले दिनों एक सर्वे भी किया, और मैं सर्वे नहीं किया, एक इंटरनेशनल सर्वे मैंने पढ़ा जिसके अंदर था कि जो वुमेन ड्राइवर्स हैं, are they better drivers और they are they create mess on the roads.
जी।
तो वो जो मैंने डिफरेंट जो आर्टिकल्स मैंने पढ़े, जो रिसर्च पढ़ी, उसमें सरप्राइजिंगली uh, मुझे पता लगा कि ख़वातीन जो हैं they are better drivers.
Okay,
जी, और नंबर ऑफ़ एक्सीडेंट्स उनमें कम होते हैं क्योंकि वो कॉशियस होके, कॉन्शियस होके गाड़ी चलाती हैं। जो केयर फ्री होगा वो रेकलेस ड्राइविंग भी करेगा, वो ओवर स्पीडिंग भी करेगा।
सही।
आ, तो ये है, ये
ये मतलब बस ऐसी नॉर्म सेट है, मतलब ऐसा कुछ इसमें हकीकत नहीं है, मिथ है।
जी एक मिथ बनी हुई है। जी जी
और दूसरी बात ये कि कौन सी इनिशिएटिव्स आपने सिर्फ गर्ल्स को या मतलब आप लेडीज़ के हवाले से कौन सी ऐसे सीटीओ ने कोई आप आए हैं, कोई ऐसे इनिशिएटिव लेंगे या लिए हैं जो कि बहुत ज़्यादा फैसिलिटेट करे लेडी को?
जी मैं जब आया तो यहाँ पे मैं एक टेस्टिंग सेंटर पे गया।
अच्छा।
मेरे कोई दूसरा तीसरा दिन होगा मेरी तैनाती का।
ठीक।
वहाँ जब मैं गया तो मैंने जाके देखा कि वहाँ पे हमारी माएँ बहनें लाइंस में लगी हुई थीं और कोई ऐसी जगह भी थी जहाँ पे उनको प्रॉपर बैठने के लिए जगह भी अवेलेबल नहीं थी।
ठीक। ठीक।
सेम वेरी डे मैंने उनको कहा कि हम लोग टॉप प्रायोरिटी देंगे और वो क्यू में नहीं लगेंगी। जो ख़वातीन आएंगी हमारे टेस्टिंग सेंटर्स पे या लाइसेंसिंग सेंटर्स पे, और जो हमारे सीनियर सिटीजन्स आएंगे सिक्सटी ईयर्स एंड अबव, उनको हम प्रायोरिटी लेन में रख के उनको प्रायोरिटी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं।
ठीक है।
और दूसरा इसी चीज़ के आपके क्वेश्चन से लीड लेते हुए मैं बताऊं कि हमारे आईजी साहब का और सीसीपीओ साहब का बहुत ज़्यादा फोकस है कि जो हमारे लाइसेंसिंग सेंटर में हमारा कस्टमर ही मैं कहूँगा या पब्लिक का कोई बंदा है, उसको बेहतरीन सहूलियात हम प्रोवाइड करें।
हम्म।
उसके लिए हमारा के ब्लॉक डीएचए का जो सेंटर है, वहाँ स्टेट ऑफ the art हम लोगों ने सेंटर बनाना शुरू कर दिया है और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे ठीक एक महीने के बाद with in forty forty five days उसका हम इफ्तिताह भी करेंगे और वो बहुत ही अच्छा सेंटर होगा। लाइकवाइज।
हमारा बहरिया टाउन के अंदर कोई टेस्टिंग सेंटर नहीं है, वहाँ पे भी टेस्टिंग सेंटर बन रहा है और जो बाकी हमारे लाइसेंसिंग सेंटर्स हैं उनको भी हम अपग्रेड कर रहे हैं ताकि एक बंदा वहाँ पे आए तो बहुत अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड हो, अच्छे माहौल में बैठे और रिस्पेक्टेबल तरीके से अपनी सर्विसेज लेके जाए।
जी।
जी
सही है, बाइक और गाड़ी तक तो ठीक है, आपने license भी दे दी, लेकिन हैवी जब हम ट्रैफिक की बात करते हैं, जिस तरह ट्रक होते हैं, ट्रॉली होते हैं, ज़्यादा आपको पता होगा कि उनके क्या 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 व्हीकल्स के नाम है, वो क्या लड़कियां चला सकती हैं कि आप license इशू करते हैं उन्हें?
मुझे बड़ा इत्तेफाक हुआ जी, आ, मैंने अल्लाह का शुक्र है बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल ट्रैवलिंग की है, बेतहाशा ममालिक मैंने दुनिया के देखे हैं और वहाँ पे ख़वातीन जो हैं हैवी बाइक्स भी चलाती हैं, हार्ले डेविडसन्स भी चलाती हैं, तेरह सौ सीसी बाइक्स भी चलाती हैं, वहाँ पे बड़े बड़े ट्रेलर्स और कंटेनर्स भी चलाती हैं।
ठीक। चलाती हैं।
हैवी जो हम लोग यहाँ पे हैवी ट्रैफिक के ज़ुमरे में आते हैं या पी एस पीज़, बस ड्राइवर्स भी हैं और हर किस्म की ट्रैफिक वो मतलब व्हीकल चला सकती हैं।
ट्रैफिक
तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर ख़वातीन जहाज़ उड़ा सकती हैं, जीडीबी पायलट बन सकती हैं, तो ड्राइविंग ड्राइविंग अ ट्रक और heavy bike is not a big deal ji.
बिल्कुल बिल्कुल, तो ये तो फिर thank you so much sir, आपने हमें इतना टाइम दिया।
Yeah.
जी जनाब, जिस तरह हमें हमाद साहब ने बताया कि दो इनिशिएटिव्स लिए गए हैं, उसमें पहला इनिशिएटिव तो ये था कि आप जो है अपने ट्रैफिक चालान की बड़ी easily पेमेंट कर सकते हैं। एक यूनिट आईडी जो है वो आपको असाइन कर दी जाएगी और इसके थ्रू आप मोबाइल के थ्रू या किसी भी बैंक के थ्रू आप अपनी पेमेंट कर सकते हैं। और दूसरा ये था कि आप license बनवाने में बड़ा मसला होता था, तो अब ये वाला मसला भी है जो उन्होंने ख़त्म कर दिया है। तो इसके साथ ही साथ जी मुझे इजाज़त दीजिए, ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करें, सेफ़ रहें सेफ सिटी के साथ। अल्लाह हाफिज़।